ctet 2020 जिसकी परीक्षा 31 जनवरी 2021 में संपन्न होने जा रही है, क्या-क्या चीज़ें और कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने होंगे परीक्षा हॉल में, साथ ही OMR sheet पर भरते समय क्या कुछ डिटेल आपको सही से फिल करनी है और किस प्रकार से OMR को फिल करना है और क्या-क्या सावधानियां बरतनी है, इन सब के रिगार्डिंग इस वीडियो में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। कोविड नाइन्टीन महामारी को देखते हुए सरकार के द्वारा जो समय-समय पर गाइडलाइंस जारी की जा रही थी, उन्हीं सभी गाइडलाइंस को सीबीएसई के द्वारा भी नोटिफिकेशन में जारी किया गया है और आपको बताया गया कि किस तरीके से आप परीक्षा हॉल में बिहेव करेंगे और कोविड नाइन्टीन के सभी गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना होगा, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये जनरल गाइडलाइंस है जो कि अभी तक आप समय-समय पर न्यूज पेपर्स में या फिर आर्टिकल के माध्यम से पढ़ते आ रहे थे। ठीक है, कुछ भी नया नहीं है। अब बात कर लेते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको साथ में कैरी करना होगा, जैसे कि पहला नंबर पॉइंट देख सकते हैं, आपको 50 एम एल का हैंड सैनिटाइजर लेकर के जाना है। अब कुछ लोग कमेंट्स ये आ रहे थे कि अगर उनके पास 100 एम एल या फिर 150 एम एल का सैनिटाइजर है तो क्या वो मान्य होगा? बिल्कुल मान्य होगा। ये 50 एम एल इस वजह से मेंशन किया गया है ताकि आपको कैरी करने में आसानी रहे। अगर आपके पास पचास सौ एम एल का भी सैनिटाइजर है ट्रांसपेरेंट बॉटल में तो वो भी बिल्कुल मान्य होगा। अगला आपको लेकर के जाना है फेस मास्क, जो आप मास्क यूज करते हैं वो लेकर के जाएंगे। तीसरा है hand gloves only on hands, जो डॉक्टर्स जनरली ऑपरेशन करते समय यूज करते हैं वही हैंड ग्लव्स आपको लेकर के जाना है। ये मेडिकल शॉप पर आपको 15 से 20 रुपए में मिल जाएगा। अगला है transparent water bottle for personal use, यानी कि आपको अगर प्यास बहुत ज़्यादा लगती है तो उसके लिए वाटर बॉटल भी ले जा सकते हैं जो कि ट्रांसपेरेंट बॉटल में होना चाहिए। इसके अलावा आपको एडमिट कार्ड कैरी करना है। एडमिट कार्ड में जो सेल्फ डिक्लेरेशन का फॉर्म है वो भी आप लेकर के जाएंगे। और अगला है आइडेंटिटी कार्ड, जो आवेदन करते समय आपने आईडी कार्ड यूज किया होगा वही आईडी कार्ड आप लेकर के जाएंगे और आईडी कार्ड ओरिजिनल लेकर के जाना है। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो उसमें पीडीएफ में दो पेजेस होंगे। पहले पेज में सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए फॉर्म दिया गया और दूसरे पेज में आपका एडमिट कार्ड होगा। सेल्फ डिक्लेरेशन में आपको खुद से डिक्लेयर करना है कि आपको निम्न दिए गए सिम्टम्स में से कोई भी सिम्टम्स नहीं है। आप पहला लाइन देख सकते हैं, I hereby declare that I don't have any of the below listed symptoms. यहाँ पर आप सबसे नीचे वाली लाइन देख सकते हैं, the candidate must fill up the above self declaration and keep the same with her him he she must show the declaration at the time of entry in the examination centre if asked for. यानी कि आपको जब एग्जामिनेशन हॉल में जब आप इंटर करेंगे तो उसके पहले जो आपका एडमिट कार्ड चेक होता है उसी समय आपसे ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी मांगा जा सकता है और उस समय आपको प्रेजेंट करना होगा। यानी कि परीक्षा हॉल में जाने से पहले ही ये सभी चीज़ें आपकी, अ, जांची जाएंगी, तो निश्चित तौर पर आपको ये सभी चीज़ें घर से ही फिल करके ले जानी आवश्यक होंगी।
OMR sheet भरने के लिए सिर्फ और सिर्फ आप ब्लू या फिर ब्लैक बॉल पॉइंट पेन का ही यूज करेंगे। तीसरा नंबर पॉइंट आप देख सकते हैं, candidate should have their own blue black ball point pen for filling OMR sheet. ठीक है, आप पेंसिल का यूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे OMR sheet पर, सिर्फ और सिर्फ ब्लैक या फिर ब्लू बॉल पॉइंट पेन का ही इस्तेमाल करना होगा। ये सभी महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शंस आपके एडमिट कार्ड पर लिखे हुए हैं, तो आप परीक्षा में सम्मिलित होने से पहले एक बार एडमिट कार्ड के सभी इंस्ट्रक्शंस को जरूर पढ़ लें। इसके अलावा सही तरीके से OMR sheet को किस प्रकार से भरना है ताकि आपका रिजल्ट OMR पर गलती की वजह से प्रभावित ना हो, इसके रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड वीडियो में डिटेल में मैंने बातें कर रखी हैं, तो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद से आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।